exercise 4.5 का question number second देखते हैं यहाँ पर आपको एक rhombus construct करना है एक rhombus draw करना है जिसका diagonal आपको दिया हुआ है 5.2 cm और 6.4 cm तो rhombus भी एक special quadrilateral होता है quadrilateral का एक special case है rhombus क्यों होता है special क्योंकि इसके भी 4 sides equal होते है diagonals perpendicular bisector होते हैं आप पिछले chapter में पढ़ चुके हो rhombus के बारे में उसके properties के बारे में आपको पता है तो यहाँ पर minimum आपको दो देखो सिर्फ दो diagonals का measurement दिया हुआ है इन दोनो diagonals के base पे इन दोनो diagonals के length के base पे आप एक rhombus construct कर सकते हो इसलिए एक rhombus भी एक special case होता है quadrilateral का ठीक है तो क्या करें के पहले इसका एक rough diagram ड्रॉख कर लेते हैं generally rhombus को इस तरह से हम लोग ड्रॉख करते हैं ताकि यह square से अलग दिखे क्योंकि rhombus और square दोनों के जो sides होते हैं वो equal length के होते हैं ठीक है तो rhombus को हमेशा ऐसे ड्रॉख किया जाता है इसे शोग किया जाता है और यहां पर इसके diagonal का length दिया हुआ यह diagonal हो गया यह दूसरा diagonal हो गया सपोज इस diagonal का length अपन ले लेते हैं 5.2 cm और यह जो लंबा diagonal है यह ले ले लेते हैं 6.4 cm आप question में ध्यान से देखो इस rhombus का कोई भी नाम नहीं दिया हुआ है नाम आप अपने तरफ से दे सकते हो तो मैं इस rhombus को एक नाम दे देता हूँ तो फूस A, B, C, D मैं ऐसे नाम दे रहा हूँ आप कहीं से भी नाम दे सकते हो तो रॉंबस के property को आपन थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं तो अभी बता चुका हूँ मैं आपको रॉंबस का एक property होता है कि इसके सारे sides equal होते है डाइगोनल को लेके इसका जो प्रॉपर्टी है वो यह है कि रॉंबस के जो दो डाइगोनल होते हैं दोनों डाइगोनल परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब क्या होता है कि इस point of intersection से यहां पर सपोज इसका नाम O है यहां पर चारों तरफ 90 डिग्री का एंगल बनेगा यह एंगल भी 90 डिग्री का होगा य ये एंगल भी 90 degree का होगा और ये साइड का एंगल भी 90 degree का होगा तो वो हो गया perpendicular अब bisector क्या होता है bisector मतलब किसी भी चीज को दो equal part में divide करना तो CA जो है ये दो equal part में divide होगा यानि कि 6.4 cm जो length है वो CA का length है CA आप देखो बीच में center में इसके O है तो CO is equal to OA हो जाएगा 6.4 को अगर 2 भाग में आप divide कर लो 6.4 divided by 2 कर लो तो divide होगा 2 बंज़ा 2 ये हो गया 2 3 जा 6 पॉइंट का point 2 जा 4 तो CO 3.2 cm का हो जाएगा और OA 2.2 cm का हो जाएगा वैसे ही D भी जो है 5 cm का है 5.2 cm तो 5.2 को अगर 2 से divide करें 2 1 जा 2 ये होगा 2 2 जा 4 decimal 1 यहां से shift हो गया 2 6 जा 12 2.6 cm ठेक है तो DO 2.6 cm का होगा और O भी 2.6 cm का होगा ये कैसे पता चल रहा है आपनोंको rhombus के property से क्योंकि rhombus का एक property बोलता है कि इसके जो दो diagonal होते हैं दोनों diagonal perpendicular bisector होते हैं तो perpendicular bisector आपको clear हो गया होगा अब आपन इसका diagram draw करना शुरू कर देते हैं तो diagram draw करने के लिए सबसे पहले DB को base ले लेते हैं DB का length हमने लिए 5.2 cm आप चाहो तो यहां पर लिख सकते हो DB is equal to 5.2 cm और AC is equal to 6.4 cm यह इसनले लिखने हो क्योंकि question में आपको particular कोई नाम नहीं दिया हो है नाम अब अपने तरफ से दे रहे हो तो अब क्या करेंगे DB पहले draw करते हैं तो center में आप एक base यह से द्रॉ कर लो यह हो गया D यह हो गया B और यह इसका length दिया हुआ है 5.2 cm अब इन दोनों diagonal में से कोई भी diagonal पहले draw कर सकते हो ठीक है जैसे आप draw करोगे उसके according ही आपका diagram बनेगा तो पहला step हो जाएगा draw a line segment DB of length 5.2 cm अब इसके बाद देखो हम लोग को यहाँ पर एक perpendicular bisector बनाना है इसा एक perpendicular line यहाँ पर draw करना है तो perpendicular line कैसे draw होगा आपको क्या करना है सिर्फ एक 90 degree का line यहाँ पर draw कर दिना है 90 degree draw करना है जो एक ऐसा line जो DB के उपर perpendicular है इससा मतलब वो line यहाँ पर चारो तरफ 90 degree का angle बनाएगा कैसे draw करते है pencil पे pencil को rounder में फटा किया आप यहाँ से D से B के D से B का जो length है उसका half से थोड़ा सा ज़ादा आपको measure कर लेना है ठीक है half से थोड़ा सा ज़ादा D में place करना है उपर एक arc cut करना है और नीचे एक arc cut करना है यहाँ से एक arc cut हो गया यहाँ एक arc cut हो गया same measurement से B में rounder को place करना है जो arc आप draw कर चुके उपर नीचे इसको intersect कियाने की cut कर लेना है ऐसे अब इन दोनों point of intersect intersecting point को join करते हुए एक line आपको draw कर लेना यह draw हो गया अब बहुत बार गलती यह होता है कि लोग क्या करते है इतना कर लेने के बाद में उपर में C point है तो D को इस intersecting point से जोड़ के इसको C लिख देते है और नीचे में A है तो D और B को जोड़ के यहाँ पर A लिख देते है ठीक है आपको करना क्या है यहाँ पर एक 90 degree का angle बन गया है इसका step क्या होगा make a perpendicular line on DB ठीक है बस इतने ही लिखने आपको make a perpendicular line on DB which bisects DB यह भी लिख सक्टे हो which bisects DB ठीक है उसके बाद यहाँ पर देको C से जो O है ठीक है इस intersecting point के नाम आप ओ देतो C से O का जो length है वो 2.6 cm का हैगा आप यहाँ पर लिख सकते हो CO is equals to OA ठीक है यह CO is equals to OA is equals to यह वाला था ठीक है यह 6.4 का है दो पार्ट में डिवाइड होगा तो 3.2 cm यानि कि CO 3.2 cm का है और OA भी 3.2 cm का है आपको क्या करना है राउडर में पैंचल फसाके स्केल से 3.2 cm मेशर कर लेना है with O as a center यहाँ पर आपको एकार्ग उपर में कट करना है suppose इस लाइन का आपन नाम दे देते हैं L M ठीक है उपर में एक यहाँ पर O में प्लेस करके 3.2 cm से उपर एकार्ग कट करना है सेम मेजरमेंट से आपको नीचे भी एकार्ग कट करने ना है यहाँ एसा ठीक step क्या हो जाएगा with O as a center and radius 3.2 cm make an arc above and below the perpendicular line L M ठीक है या फिर above and below the line line segment DB on L M ठीक है उसके बाद इस point of intersection का आप नाम दे सकते हो C इसका नाम हो जाएगा D आप लास्ट इसका आप आपको जॉइन कर लेना है जॉइन CD CB D अच्छा इसका नाम C यह A है ठीक है यह A है DA and AB यह rhombos अपना construct हो गया है जिस method से जो method आपको बताए method से आप अगर इस rhombos को construct करोगे तो आप measure करने के बाद finally जब आप measure करोगे तो AD, DC, CB, BA चारों का length equal आएगा ठीक है यह हो गया exercise 4.5 का second question यह हो आप